तो एक बार फिर हाजिर है हम Tax planning के साथ। आपके कठिन से कठिन सवालों के आसान भाषा में हम आपको देते हैं जवाब। नमस्कार, मैं काविंद्र चौहान। आज के Tax planning थोड़ा खास रहने वाला है क्योंकि बीते एक फरवरी को जब बजट आया उसके बाद हमने तमाम आपको जानकारियां मुहैया कराई, लेकिन आज के Tax planning में हम आपको बारीकी से समझाएंगे कि किसको क्या मिला, कौन खुश हुआ तो कौन नाराज। इसमें मेरी मदद करने के लिए मेरे साथ मौजूद हैं रजनीश शुक्ला जी। रजनीश शुक्ला जी सीए हैं। सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
Thank you, thank you Kavindra ji.
तो आज के प्रोग्राम में क्या कुछ खास रहने वाला है आपको जल्दी से बता देता हूं। एमएसएमई सेक्टर जो काफी समय से परेशान नजर आ रहा था उसको क्या कुछ मिला, इस पर हम करेंगे बात। इसके बाद रेलवे को क्या कुछ मिला, गृहिणियों के लिए क्या कुछ है, क्योंकि घर की जो महिलाएं हैं वो खासा इस चीज पर नजर बनाए रखती हैं कि बजट में इस बार उनके लिए क्या है। किसान आंदोलन कर रहे हैं, उनको खुश करने की किस तरह से कोशिश की गई है। इसके साथ ही मिडिल क्लास जो हमेशा अपने आप को अछूता मानता है उसके लिए इस बार बजट में क्या कुछ है। बुजुर्गों और महिलाओं पर खासा ध्यान रहता है, इस बार उनके लिए क्या कुछ है। इसके साथ ही छात्रों के लिए क्या कुछ दिया गया है इस बार बजट में, इस पर भी हम करेंगे बात। बेरोजगारी जो कि इस देश की एक बड़ी समस्या है, उस पर बेरोजगारों को ध्यान दिया गया या नहीं दिया गया, इस पर भी हम करेंगे बात। स्टार्टअप पॉलिसीज बहुत लाती है गवर्नमेंट, तो उनके लिए क्या कुछ है, इस पर भी बात करेंगे। इसके साथ ही हेल्थ सेक्टर को क्या कुछ मिला उस पर करेंगे बात। तो रजनीश शुक्ला जी शुरू करते हैं। एमएसएमई सेक्टर, यहां पर बात करूं तो काफी समय से जो लोग थे वो काफी परेशान नजर आ रहे थे। इंटरफेरेंस की बात कर रहे थे गवर्नमेंट की तरफ से, कुछ दिया गया पैकेज बजट में कुछ रहा?
Kavindra ji, MSME अगर आप देखो पीछे भी सरकार ने कोविड की सिचुएशन में भी सपोर्ट करने की कोशिश करी थी और इस बारी फिर बजट में ये आ, कुछ स्कीम्स लेके आए हैं। अगर आप देखो एनालाइज करो एमएसएमई की सिचुएशन तो जो हमारे पास आंकड़े हैं अगर उसके हिसाब से देखो अराउंड 6.3 करोड़ के आसपास हमारे पास एमएसएमई है जो करीब करीब इंडिया के 40 परसेंट एक्सपोर्ट को टेक केयर करते हैं और करीब करीब 12 करोड़ से ऊपर पर्सनल को एम्प्लॉय करते हैं। जीडीपी में भी इनका खा, खासा कंट्रीब्यूशन है, अराउंड 55 टू 60 परसेंट का कंट्रीब्यूशन जीडीपी में भी करते हैं। तो सरकार के लिए अपने आप में इंपॉर्टेंट हो जाता है कि इनको विशेष सुविधा मुहैया कराएं। आप फंड एलोकेशन की बात करो, पीछे बजट डिस्कशन में भी हम लोगों ने चर्चा करा था इसको कि 15,700 करोड़ की फंड एलोकेशन करी गई है एमएसएमई के लिए, जो ऑलमोस्ट लास्ट ईयर से डबल है। अभी आने वाले टाइम में देखने वाला है कि इसमें से एमएसएमई के लिए कितना उपयोग हो पाता है। कुछ और बेनिफिट्स छोटे छोटे जो पास ऑन किए सरकार ने, उनमें मल्टी स्टेट कोऑपरेटिव बनाने की बात करी है ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस के लिए। इन्होंने स्मॉल कंपनी की डेफिनेशन को चेंज करने की बात करी है ताकि मैक्सिमम एमएसएमई को उसके थ्रू फ़ायदा पहुंच सके। मेगा टेक्सटाइल पार्क बनाने की बात करी जो आने वाले समय में सात टेक्सटाइल पार्क बनाने वाले हैं। आप देखो तो इन्होंने कुछ ड्यूटी आप कुछ प्रोडक्ट्स पे इन्होंने ड्यूटी कम करी है या हटाई है या कुछ पे ड्यूटी लगाने की बात करें कस्टम्स एक्ट में। चार सौ ऐसी नोटिफिकेशंस हैं या ऐसे आप कह सकते हो प्रोडक्ट्स हैं जिनको रैशनलाइज करने की बात करिए जो एक अक्टूबर तक होगा, तो कहीं ना कहीं खासा ये बेनिफिट पास ऑन करने की बात कर रहे हैं एमएसएमई के लिए ताकि वो बिजनेस में पूरे तरीके से वापस आ पाएँ। और आप देखो इसमें कविंद्र जी डिजिटल पेमेंट की भी बात करी इन्होंने, उसके लिए भी 1500 करोड़ का फंड एलोकेट किया है। ये तो छोटे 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 कुछ है बेनिफिट जो पास ऑन किए हैं। इसमें साथ का इन्होंने कॉन्सिलेशन मैकेनिज्म भी लाया है ताकि जल्दी इनके डिस्प्यूट्स रिजॉल्व हो सकें। अच्छा, ये तो था जो डायरेक्ट बेनिफिट आपको बजट में देखने को मिला जो प्रपोज्ड है। मल्टीप्लायर बेनिफिट भी देखो आपके कहीं ना कहीं अदरवाइज भी आ रहे हैं, क्योंकि उन्होंने हेल्थ केयर सेक्टर को भी फंड एलोकेट कर दिया, वहाँ पे भी उन्होंने चौंसठ हज़ार एक सौ अस्सी करोड़ रुपए एलोकेट करे हैं। आप देखो तो वो भी कहीं ना कहीं आपके एमएसएमई को ही कहीं ना कहीं कनेक्ट करता है जाके। इंफ्रास्ट्रक्चर स्पेंडिंग की बात कर दी, कैपिटल एक्सपेंडिचर की बात करी, तो जो भी ये एक्सपेंडिचर्स होते हैं कैपिटल एक्सपेंडिचर में आगे आने वाले टाइम में कहीं ना कहीं ग्रोथ को बढ़ाते हैं। ग्रोथ को बढ़ाना मतलब कहीं ना कहीं एमएसएमई को कंट्रीब्यूट कर रहे हैं और पीछे साथ का साथ वेलफेयर या आप कह सकते हो एम्प्लॉयमेंट जनरेशन की बात भी करते हैं। कावेंद्र जी प्लीज़।
जी बिल्कुल, देखिए एमएसएमई पर बात करना बहुत ज़रूरी था, एमएसएमई का ध्यान रखा जाना भी बहुत ज़रूरी था, क्योंकि अभी कुछ दिनों पहले ही जब हम लोग स्टील इंडस्ट्री को कवर कर रहे थे, उसकी बात कर रहे थे, तो खासा लोग परेशान से नजर आ रहे थे। वो बार बार जिक्र कर रहे थे कि उनके लिए बजट में कुछ होना चाहिए और साथ ही साथ उनको कुछ लाभ दिया जाना चाहिए। अब बात कर लेते हैं जो घर का बजट बनाती है, उनका बजट यहाँ पर किस तरीके से बनाया गया है। यहाँ बात कर रहा हूँ मैं गृहिणियों की, जो घर का बजट संभालती हैं, उनके लिए क्या कुछ आपको नजर आया इस बजट में?
हाँ, गृहिणियों की बात करो या रैदर हम फीमेल सेक्शन की बात करें।
हाँ बिल्कुल, क्योंकि वित्त मंत्री भी महिला हैं तो महिलाओं के लिए क्या कुछ रहा उस पर भी हम बात कर सकते
देखो, एक तो इन्होंने स्पेशल सुविधा देने की कोशिश करी है, अब महिलाएं भी रात को भी अगर नाइट शिफ्ट भी करती हैं तो वो वो भी कर सकती हैं। उन्होंने एक्सपेक्ट किया है कि जो एम्प्लॉयर्स हैं उसके लिए सुविधा मुहैया कराएं। तो एक तो ये अच्छा जो हम पैरेलल्स लाने की बात कर रहे थे लेडीज़ और जेंट्स को, जो हमारे हमेशा मुद्दा रहता है इंडिया में, तो कहीं ना कहीं लेडीज़ भी उसमें उभर के आगे आएंगे।
हैं। एम्प्लॉयर्स को कोई एम्प्लॉयर्स को कोई परेशानी नहीं इस इशू से?
ये आने वाले वक्त के साथ चीज़ें क्लियर होंगी प्रपोजल के बाद और कैसे निकल के आती है कि उसका frame.
जी बिल्कुल, मतलब पूरी क्लैरिटी नहीं दी गई इसमें अभी फिलहाल के लिए।
See this this is proposal. अब इस प्रपोजल के बाद इस प्रपोजल से आउटकम क्या निकल के आता है उसके लिए भी हम लोगों को इस महीने वेट करना होगा। बाकी ये ये कि एक पॉजिटिव कदम ज़रूर है कि ये लेडीज़ को उसमें सपोर्ट करने की बात कर रहे हैं। दूसरा, इन्होंने आप देखो तो ज़्यादातर महिलाएं, अब आप डायरेक्ट भी कह सकते हो या इनडायरेक्ट बेनिफिट भी जो पास ऑन करने की बात करी, हमने टेक्सटाइल सेक्टर के पीछे वाले टॉपिक पे बात करी, तो टेक्सटाइल सेक्टर में आप इंडिया में देखो तो मैक्सिमम महिलाएं हैं जो उसमें वर्क कर रही हैं एज ए लेबर या एज ए एम्प्लॉय, वो वहाँ पे काम कर रही हैं। तो अगर टेक्सटाइल इंडस्ट्री को या टेक्सटाइल सेक्टर को सपोर्ट मिलता है तो वो भी इनडायरेक्टली कहीं ना कहीं बेनिफिट ट्रांसफ़र हो रहा है लेडीज़ के पास। इसके अलावा इन्होंने जो startup India stand up India की जो मुहिम ऑलरेडी चला रहे थे उसमें फिर से इन्होंने शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्राइब्स की लेडीज़ के लिए बात करी। इस बारे की मार्जिन मनी को they have reduce from 25% to 15%। तो जो लेडीज़ कल को बिजनेस में उतरना चाहती हैं एज एंटरप्रेन्योर, तो उनके लिए भी यहाँ से बेनिफिट निकल के आएगा ही आएगा। और इसके अलावा जो हमने पीछे पिछले टॉपिक पे बात करी कि एमएसएमई सेक्टर में ऑफकोर्स वो बेनिफिट्स तो हैं ही हैं, वो तो ग्लोबली सबके लिए हो गए, जेंट्स के लिए, लेडीज़ के लिए, सबके लिए हो गए। प्लीज़
जी देखिए रजनीश जी, हमारा जो देश है चलता फिरता दौड़ता भागता देश है। तो जब हम बात करते हैं मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट की, तो सबसे ज़्यादा आम आदमी जो है वो रेलवे में सफ़र करता है। तो जो रेलवे में जो सफ़र कर रहे हैं लोग, उनके लिए कुछ है? रेलवे में बजट में कुछ बदलाव किया गया है? कुछ बजट में कुछ ऐसा दिया गया हो आपको लगा हो कि कुछ अलग है?
सर, रेलवे हॉट टॉपिक, और हमारे जो मिनिस्टर हैं he is also chartered accountant, तो हम लोगों के लिए तो बहुत इंटरेस्ट का हमेशा रहता है रेलवे। आप देखो रेलवे ने ग्रोथ शो करी है, आप पिछले पाँच छः सालों में देखो तो वो पॉजिटिव ट्रेंड दिखा रहा है। सेफ्टी मेजर्स में भी देखो तो या नई गाड़ियों में देखो, उनकी क्वालिटी के ऊपर देखो तो हर चीज़ पे खासा ध्यान दिया गया है। जब आप इसकी बात कर, और अगर आप कुछ साल पीछे चले जाओ तो पीछे रेलवे बजट ही अपने आप में अलग बजट आया करता था। तो सच ए ह्यूज फंड जो आप एलोकेट करते हो रेलवे को कि अपने आप में इंपॉर्टेंट हो जाता है।
बिल्कुल अलग से आता था पहले। हाँ
इस बारी भी इन्होंने एक लाख दस हज़ार करोड़ के ऊपर फंड है जो उसमें एलोकेट किया है, जिसमें से एक लाख सात हज़ार के आसपास तो कैपिटल एक्सपेंडिचर कैपेक्स की बात करी है। कुछ इसमें भी हमारे पास जो हम लोगों ने चर्चा करी और जो बजट की आप बात करो जिसमें फैक्ट्स आए हैं, कॉरिडोर बनाने की बात कर रहे हैं, वेस्टर्न डेडिकेटेड कॉरिडोर की बात कर रहे हैं, ब्रॉड गेज रूट बनाने की बात कर रहे हैं। आप देखें तो इन्होंने टूरिज़्म की खासा बेनिफिट के लिए विस्टाडोम की बात भी करी है। विस्टाडोम कोचेज़ अब आपको इंडिया में देखने को भी मिलना शुरू हो गए हैं। आप शिमला रूट पे भी जाओ तो आपको देखने को मिल रहा है। तो कहीं ना कहीं पूरे पूरे रेलवे को रिफॉर्म करना, अच्छा प्रेजेंट करना और अच्छी फंडिंग उसके लिए देना, सारी चीज़ें एक साथ इस बजट में टेक केयर करी गई हैं। देखिए आने वाला समय भी अच्छा हो सकता है और रेलवे के लिए अच्छा सिक्योरिटी मेजर्स की भी इसमें खासी इन्होंने प्रोटेक्शन सिस्टम की बात करी है, जो इंडिजिनियसली डेवलप्ड प्रोटेक्शन सिस्टम है उसको भी बजट की चर्चा में, बजट की स्पीच में मैडम के थ्रू लाया गया है। प्लीज़ कावेंद्र जी।
जी बिल्कुल, देखिए रेलवे की तो बात हो गई, सड़क के लिए भी बहुत कुछ किया गया है जी ना रजनीश जी?
हाँ जी, कैपिटल कैपेक्स में तो इन्होंने खासा इजाफा किया है इस बारे। आप देखो तो जो हमारा बजट है, बजट कहीं ना कहीं लॉन्ग टर्म फोकस के हिसाब से बना है, जहां पे the more you have capital expenditure, आने वाला समय मोर ग्रोथ दिखाएगा उसमें। दूसरी तरफ जैसे education की भी आप बात करो तो उन्होंने क्या किया, they are expecting कि आने वाली क्वालिटी टीम तैयार हो, क्वालिटी इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार हो, ताकि हम ज़्यादा से ज़्यादा अच्छा बिजनेस कर पाए आने वाले समय में और ज़्यादा से ज़्यादा फॉरेन फंडिंग को भी इंडिया में लेके आ पाएँ।
जी देखिए, बिल्कुल जब बजट आया तब ऐसा माहौल था कि दिल्ली की तमाम सीमाओं पर जो किसान हैं वो प्रदर्शन कर रहे हैं, तो ऐसे में ये चीज़ बहुत ज़रूरी थी जानना कि इस बार बजट में क्या कुछ उनके लिए दिया जाएगा, उनको खुश करने की कोशिश की जाएगी। तो ऐसे में ये बताइए रजनीश जी कि इस बार के बजट में किसानों के लिए क्या कुछ दिया गया?
अ, सर, हमने जब किसानों की चर्चा करी थी लास्ट बारी भी, तो एक चर्चा में पॉइंट आया था कि कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन का 1.5 टाइम्स एमएसपी देने की बात करी है, तो प्रपोजल में ये चीज़ आई है एक। दूसरा, इन्होंने फार्मर्स के लिए 75,100 करोड़ रुपए एलोकेट किए हैं, ये एक दूसरी चीज़ है इसमें। तीसरा, इन्होंने क्रेडिट लाइन की जो बात करी है 16.5 लाख करोड़ के क्रेडिट देने की बात करी है फार्मर्स को। अच्छा, फार्मर्स आप सिर्फ किसान तक की बात नहीं करो, इसके बाद फिशिंग के लिए उसमें भी इन्होंने फंड को एलोकेट किया है।
जी, डायरेक्टली इनडायरेक्टली बहुत लोग इन्वॉल्व होते हैं एग्रीकल्चर से।
हाँ, डायरेक्टली इनडायरेक्टली स्वामित्व स्कीम की बात करी है इसमें, तो स्वामित्व स्कीम में भी धीरे धीरे सब किसानों को ऐड करने की उन्होंने बात करी है कि सारे स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज में आ जाएं।
हाँ हाँ जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
तो अच्छा कदम है, आप देखो आने वाला समय किसानों के लिए यहाँ से भी बेनिफिट अच्छा लेके आए और ये प्रपोजल सही तरीके से कारगर हो पाए समय पे। प्लीज़ कावेंद्र जी।
देखिए, मिडिल क्लास जो है वो एक ऐसा क्लास है जो हमेशा कहता है कि वो अछूता रह जाता है हमेशा, उसके लिए कभी कुछ होता ही नहीं है, ना बजट में ना गवर्नमेंट की पॉलिसीज में। तो उनकी इस बात से कितना इत्तेफाक रखते हैं आप? मिडिल क्लास के लिए कुछ दिखा?
कावेंद्र जी, लास्ट डिस्कशन आपको ध्यान हो तो आपके सवाल पे मैंने आपको बताया था कि जो आप सुनना चाहते वो नहीं है, तो उसी से फिर आज शुरू करते हैं। कोविड, पोस्ट कोविड सिचुएशन में जहाँ पे सरकार ने कहा कि उनको काफ़ी फंड की दरकार है, they are in shortage of fund and they are thinking of going for loan as they have proposed. उस सिनेरियो में अगर इन्होंने कोई भी नया एडिशनल टैक्स या cess as you were expecting अगर नहीं डाला मध्यम वर्गीय पे, तो ये भी एक आप कह सकते हो सपोर्ट ही है कि गवर्नमेंट कह रही है कि कोई बात नहीं, इस तकलीफ़ में भी हम इसको टेक केयर कर लेंगे, आपकी पोजीशन को हम वैसे की वैसे ही रखते हैं। तो ये एक आप इसको the way you take positive भी ले सकते हो इसको। बाकी जो छोटे छोटे कुछ बेनिफिट ट्रांसफ़र करे हैं, रैदर छोटे लगेंगे आपको उस चर्चा में, जैसे इन्होंने बात करी थी एलटीसी की, एलटीसी को कैश अलाउंस उसके एवज में दिया गया था, तो ये बेनिफिट पीछे इन्होंने पास ऑन कर दिया था कोविड-19 के टाइम में ही और उसको आगे कैरी करने की बात करी है।
दूसरा जो अफोर्डेबल हाउसिंग स्कीम वाली बात थी उसमें इन्होंने, या रेजिडेंशियल हाउस प्रॉपर्टी वाली बात थी, वो भी हमने पीछे चर्चा करी थी, उसमें एक एक साल इन्होंने बेनिफिट बढ़ा दिया है कि ठीक है आप एक साल और बेनिफिट इसका उठा सकते हो। एक हमने सीनियर सिटीज़न की बात करी थी जो हम लोगों ने पिछले बार भी चर्चा करी थी, एज सच कोई खास नहीं है बट हाँ ठीक है, प्रीफिल्ड रिटर्न उनके लिए निकल के आएगी। एक ये वाली थी। तो यही छोटे छोटे अभी बेनिफिट्स हैं जो आप, जिसको आप पॉजिटिव कह सकते हो वो है। बाकी ये से एच एन आईज या हाई नेटवर्थ इंडिविजुअल्स है उनके खिलाफ ज़रूर स्ट्रांगली आए हैं कि जिन्होंने उसमें यूलिप में उन्होंने फंड लगाया था, पी एफ में लगाया तो ढाई लाख के ऊपर का जो फंड लगाया तो उसको लेके ये पॉलिसी में ज़रूर लेके आ रहे हैं कि whatever interest they earn that will become taxable in the coming year. तो इसको उन्होंने प्रपोज किया है। तो this is only जो मिडिल क्लास के पास आ रहा है। इनडायरेक्ट बेनिफिट की बात करो तो जो जॉब एम्प्लॉयमेंट क्रिएट करने वाली बात है वो हमने एमएसएमई में अभी डिस्कस भी कर लिया। ऐसे ही आपके एमएसएमई और स्टार्टअप वाला भी है, स्टार्टअप में भी इन्होंने कहीं ना कहीं फंड्स एलोकेट करने की बात करी, तो जैसे जैसे वो चीज़ें बढ़ेंगी तो ऑफकोर्स एम्प्लॉयमेंट और चीज़ें बढ़ेंगी।
जी बिल्कुल, देखिए कोविड के दौरान भी सबसे बड़ी जो मार झेली थी वो मिडिल क्लास ने ही झेली थी, और सबसे ज़्यादा जो दान दिया गया था पीएम केयर्स के लिए वो भी शायद मिडिल क्लास के थ्रू ही गया था। तो अब अगली चीज़ पे आते हैं, महिलाओं को तो आपने कवर कर लिया, गृहिणियों में आपने कवर करवा दिया था, बुजुर्गों के लिए क्या नजर आया आपको इस पूरे बजट में, क्योंकि इन पर खासा एक वो रहता है, एक नजर रहती है सबकी, तो बुजुर्गों के लिए और महिलाओं के लिए क्या नजर आया आपको?
हम महिलाओं की हमने जॉब क्रिएशन के पीछे बात करी ली अभी हमने, और अगर आप बुज़ुर्गों की भी बात करो तो एक सिर्फ आप देखो इनकम टैक्स रिटर्न से इनको बेनिफिट दी है इन्होंने, वो भी विथ स्पेसिफिक कंडीशन कि the income should only be through pension and your saving bank interest, वो भी बैंक इंटरेस्ट भी जो हो पर्टिकुलर एक ही बैंक से हो जहाँ से आपकी पेंशन आ रही है, तो वो एक छोटा सा बेनिफिट पास किया। बाकी सिचुएशन को वैसे ये लेके चल रहे हैं इस बारे बजट में।
जी बिल्कुल, तमाम बड़ी समस्याओं में एक समस्या education भी है। पॉपुलेशन की बात होती है, education की भी बात होती है। education को बढ़ावा देना है, ये हर कोई बात करता है, क्या कुछ इसके लिए सरकार ने किया, छात्रों के लिए क्या नजर आता है आपको?
नए सैनिक स्कूल, आ, आपका यूनिवर्सिटी की बात भी हुई इस बारी, नेशनल education पॉलिसी की बात हुई है, नेशनल education पॉलिसी 2020, पंद्रह हज़ार स्कूलों की हमने बात करी थी जहाँ पे नेशनल education पॉलिसी को लेके आएंगे। हम लोग पीछे डिस्कस कर चुके हैं पिछले बारे में, आपको थोड़ा सा ब्रीफ कर देते हैं।
जी बिल्कुल, बारीकी से जानना जरूरी है यहाँ पर, क्योंकि छात्र बड़ा इंतजार करते हैं, वो बारीकी से जानना चाहते हैं कि दरअसल उन तक क्या पहुंचा, क्योंकि आसान भाषा में उनको समझाना बहुत जरूरी है। क्योंकि आपने देखा होगा रजनीश जी, जब वित्त मंत्री अपनी स्पीच दे रही थी तो उनकी स्पीच में बहुत टेक्निकल वर्ड्स भी होते हैं जो शायद छात्रों तक ना पहुंच पाए, तो इसलिए बारीकी को समझना बहुत जरूरी है। इसी में आप मदद कर रहे हैं छात्रों की।
वापस आते हैं सर, हमने education, नेशनल education पॉलिसी कहा, नेशनल education पॉलिसी पंद्रह हज़ार स्कूलों में इस पॉलिसी को इम्प्लीमेंट करने की गवर्नमेंट ने बात करी है। से एक बहुत बड़ा गैप है, लाइक हम लोग भी मार्केट में हैं तो देखने को मिलता है कि जो बच्चे पढ़ के बाहर निकल रहे हैं और जो मार्केट की परसेप्शन है या रिक्वायरमेंट है उसके बीच में बहुत बड़ा गैप है। तो इस पे आप कह सकते हो सरकार का प्रयास है कि नया education पॉलिसी लाने का। अगर ये education पॉलिसी अच्छी तरीके से इम्प्लीमेंट हो पाए या जो मार्केट के रिक्वायरमेंट है जॉब के लिए, क्योंकि अगर आप पढ़ के भी आए मार्केट में लेकिन मार्केट की जॉब के रिक्वायरमेंट अलग है तो आपकी पढ़ाई कहीं ना कहीं यूजलेस हो जाती है। तो ये नेशनल education पॉलिसी के थ्रू उसको ठीक करने की वो कोशिश कर रहे हैं। नए स्कूलों की इन्होंने बात करी, जैसे एकलव्य स्कूल की बात करी, इन्होंने अड़तीस करोड़ से लेके चालीस करोड़ तक का हिली एरियाज़ में इन्होंने उसके लिए भी प्रावधान किया है कि वहाँ के लोगों को भी या वहाँ के बच्चों को भी कनेक्ट कर सकें। इन्होंने पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप स्कीम जो शेड्यूल कास्ट के लिए है उसमें सेंट्रल असिस्टेंस की बात करी, जहाँ पे करीब पैंतीस दो सौ उन्नीस करोड़ का फिगर है हमारे पास, इतने की एलोकेशन करने की बात करिए ट्वेंटी फाइव ट्वेंटी सिक्स तक। सेंट्रल यूनिवर्सिटी ले हमने लास्ट लास्ट टाइम भी बात करी थी, फिर से अपन चर्चा कर लेते हैं इसकी कि एक हाँ यूनिवर्सिटी लाने की बात कर रहे हैं। इससे हमारे वो जो लेह जो छूट गया है कहीं ना कहीं जम्मू एंड कश्मीर की आप बात करते हो तो, तो लेह का भी विकास होने में और उसको हम लोगों के साथ जुड़ने में मदद मिलेगी। इसके बाद हमने business school, higher education, R and D, ये भी पीछे भी चर्चा करी थी। रिसर्च एंड डेवलपमेंट के लिए भी सरकार का प्रोग्राम है और रिसर्च एंड डेवलपमेंट यही नहीं, वो स्टार्टअप्स के लिए भी रिसर्च एंड डेवलपमेंट को वहाँ पे भी लेके आएंगे। अगर रिसर्च एंड डेवलपमेंट में अगर कंपनी जाती है तो उसको फिर अच्छा बेनिफिट वो पास ऑन करेंगे। सैनिक स्कूल हमने पीछे भी चर्चा करी थी, सौ सैनिक स्कूल लाने की बात कर रहे हैं। नेशनल डिजिटल एजुकेशनल आर्किटेक्चर, इसकी भी बात इन्होंने इस बारी करी है। और रिमोट लर्निंग में ये आपको खासा एन ई पी ट्वेंटी ट्वेंटी की बात करी है, जो रिमोट लर्निंग में खासा हेल्प करेगी हमारे छात्रों को। प्लीज़,
जी बिल्कुल, देखिए रजनीश जी, जैसा भी आपने बताया उस पॉइंट को मैंने कैच किया। आपने बताया कि education की बात हो गई, लेकिन पढ़ाई लिखाई करके भी अगर नौकरी ना लगे, बेरोजगारी सबसे बड़ा मुद्दा, सबसे बड़ी समस्या, बेरोजगारों के लिए क्या कुछ है?
ये थोड़ा सा हटके है, अगर मेरा व्यू लो तो हम इसको दूसरे तरीके से लेते हैं।
जी हाँ हाँ, मतलब सरकार तो तमाम बड़ी बड़ी बातें करती है, बजट में कुछ दिखा आपको जो उनके लिए लिए दिया गया हो स्पेसिफिक तौर पर?
क्वेश्चन चेंज कर दिया आपने रादर। अभी आप कह रहे हो कि उनके मार्केट से क्या है और अब दूसरी बार आप बजट की बात। देखो बजट ने बजट ने तो देखो नेशनल education पॉलिसी की बात कर दी, बजट आपको कहीं ना कहीं कनेक्ट कर रहा है, स्कूलों की बात कर दी, उसने नए स्कूल लाने की बात कर दी, सैनिक स्कूल की बात कर दी।
नहीं, हाँ, मैं बजट के थ्रू ही मार्केट में जाने की बात कर रहा हूँ।
जो गुड कनेक्ट है, हमारे पास स्कूल है लेकिन स्कूल की जो education है वो education क्या हमें मार्केट से सही जोड़ती है? अगर वो नहीं जोड़ पा रही है तो कहीं ना कहीं वो education बच्चों के लिए यूजलेस हो जा रही है।
जी जी एग्जैक्टली।
तो अगर आप बजट की और नेशनल education पॉलिसी की बात कर रहे हो, we can expect कि ऐसी पॉलिसी, ऐसा फ्रेमवर्क आए जिसमें बच्चे वो सीखें जिसकी वाकई उनको ज़रूरत है कल को, रैदर देन सिर्फ किताबें रटना और मार्क्स पाना। तो ये ओवरऑल कहीं टेक्टोनिक शिफ्ट ही हो गया है कि बच्चे आजकल मार्क्स पे ज़्यादा ध्यान देते हैं कि नंबर्स आ जाएं रादर देन नॉलेज और education की बात करें। तो I hope कि ये भी एक शिफ्ट आए समय के साथ और बच्चे एग्जैक्टली उसके लिए तैयार हों जो मार्केट की रिक्वायरमेंट है या नॉलेज के लिए तैयार हों, ताकि जब आप स्टार्टअप की बात करो, स्टार्टअप भी वही बच्चा ला सकता है।
जी बिल्कुल।
ऐसी देखो पॉलिसी तो ला दी गवर्नमेंट ने, लेकिन अगर बच्चे के पास नॉलेज लेवल नहीं है तो वो स्टार्टअप की पॉलिसीज़ धरी की धरी रह जाएंगी, चाहे सरकार कितनी भी पॉलिसी लेके आए। एमएसएमई की पॉलिसी धरी की धरी रह जाएंगी अगर जो नए बच्चे हैं और उनके पास नॉलेज या स्किल वो नहीं होता है। तो बच्चों से भी हम यही एक्सपेक्ट करते हैं नॉलेज और स्किल की तरफ ध्यान दें। आने वाले समय में उनके लिए जो ये स्कीम्स हैं ये बहुत बेनिफिट देंगी उनको, और उनको ही नहीं बेनिफिट देंगी, वो एज एन एंटरप्रेन्योर कल को अपने पास लोगों को एम्प्लॉय भी कर सकेंगे और उनका विजन अच्छा होगा फ्यूचर को लेकर।
जी देखिए बिल्कुल, इस पर बहुत बार डिबेट भी होता है कि education जो है वो स्किल देता है कि नहीं देता आपको। आपको किताबी कीड़ा बनने से, आपने जैसे कि बहुत सही आपने बात कही कि स्टार्टअप खोलने के लिए भी उसको एक जो नॉलेज है वो प्रैक्टिकल नॉलेज चाहिए होती है, सिर्फ किताबी रट्टा बनने से आप आगे चीज़ें नहीं बढ़ सकते, गवर्नमेंट कितनी भी पॉलिसीज लाती रहे फिर भी। अब जब आपने स्टार्टअप की बात करी दी तो स्टार्टअप के लिए क्या कुछ, क्योंकि गवर्नमेंट तो बहुत बातें करती है, स्टार्टअप पॉलिसीज लाती है, कई तरह की बढ़ावा देती है जो यंग एंटरप्रेन्योर्स हैं। स्टार्टअप के लिए आपको क्या नजर आया, आप हमारे दर्शकों को समझाइएगा जरा बारीकी से।
बजट के साथ साथ पीछे से भी चलें, पीछे भी हम लोगों ने जैसे चर्चा करी थी startup India, stand up India, आपने फंडिंग की बात करी थी, गवर्नमेंट स्टार्टअप इंडिया में सपोर्ट देने की बात करती है if you go for a volume और फॉर अ स्पेसिफिक प्रोडक्ट जो कि जिस अच्छा मार्केट वेल मार्केट में हो तो उसके लिए आपको सपोर्ट देने की बात करती है। कंपनीज एक्ट में भी उन्होंने सपोर्ट दिया है कि ठीक है आपके जो टैक्सेशन के परसेंटेज है उसको नीचे ले आए उन्होंने। ईजी फंडिंग की भी बात करती है स्टार्टअप में। अभी उन्होंने फिर देखो इस बारी बात करी है कि स्टार्टअप में प्रपोज कर रहे हैं कैपिटल गेन एग्जेम्पशन की उन्होंने बात करी है फॉर इन्वेस्टमेंट इन स्टार्टअप। अगर स्टार्टअप में आप इन्वेस्ट करते हो तो आपको उसमें कैपिटल गेन का एग्जेम्पशन भी मिलेगा। गिफ्ट सिटी की बात इन्होंने करी है, डिजिटल पेमेंट की बात करी। अच्छा, एमएसएमई में भी हमने इसको शायद डिस्कस कर लिया था, फिर से इसको डिस्कस कर लेते हैं। पंद्रह सौ करोड़ डिजिटल पेमेंट की बात इन्होंने करी है पेमेंट इंडस्ट्री के लिए। अच्छा, एक बहुत अच्छा ये लेके आए वन पर्सन कंपनी का। आप देखो कंपनीज एक्ट आपको फैसिलिटेट करती है कि even you go for a one person company. अभी तक ये इंडियंस के लिए था, फिर नॉन रेजिडेंट के लिए भी उन्होंने ओपन कर दिया कि भाई नॉन रेजिडेंट भी आए, इंडिया में आए और अपनी कंपनी अगर एज एन इंडिविजुअल शुरू करना चाहता है, सब्जेक्ट टू सर्टेन कंडीशंस, जहाँ पर उन्होंने डेज़ के लिमिट डाली है कि कितने दिन कम से कम उसका स्टे होगा तो उसको इस कैटेगरी में कवर करेंगे, तो वो इंडिया में आके बिजनेस शुरू कर सकता है। तो स्टार्टअप का स्टार्टअप हो गया, फॉरेन फंड भी हमारे पास इंडिया में आ गए। ऑफ कोर्स ग्रोथ इनेविटेबल है अगर हम इस चीज़ को प्रॉपर तरीके से आगे लेके चल पाए बिजनेसमैन अपना। तो डिस्प्यूट रेजोल्यूशन वाली हमने पीछे भी चर्चा करी थी। छोटे बिजनेसमैन को देखो स्मॉल कंपनी का बेनिफिट दे दिया, टैक्स ऑडिट का बेनिफिट दे दिया, लिमिट बढ़ा के अब दस करोड़ तक कर दी। सब वहाँ पे भी सब्जेक्ट टू कंडीशन कि अगर आपके बैंकिंग ट्रांजैक्शन पंचानवे परसेंट या उससे ज़्यादा के होते हैं तो आप जो है टैक्स ऑडिट से भी फ्री हो जाते हो। रीअसेसमेंट ओपनिंग ये भी लास्ट टाइम हम लोगों ने डिस्कस किया था, वो भी पीरियड इन्होंने घटा के रिड्यूस करके तीन साल कर दिया है। तो ये कुछ एक छोटे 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 बेनिफिट्स हैं जो इन्होंने पास ऑन करे हैं। छोटे क्या रदर बहुत इंपॉर्टेंट बेनिफिट्स हैं अगर इनको स्टार्टअप को क्लेवरली अगर कोई भी बच्चा या नया एंटरप्रेन्योर स्टार्टअप शुरू करना चाहता है तो इसका बेनिफिट ले सकता है। प्लीज़ कावेंद्र।
जी बिल्कुल, देखिए जब हम education से लेकर बेरोजगारी तक जा रहे हैं, जब हम महिलाओं की बात कर रहे हैं, जब हम मिडिल क्लास की बात कर रहे हैं, मतलब तमाम क्लास एंड कैटेगरीज की बात करने के बाद एक चीज़ बहुत जानना अहम है जो हम सबसे ताल्लुक़ रखती है, वो है मेडिकल फैसिलिटीज़। हेल्थ केयर के लिए क्या कुछ दिया गवर्नमेंट ने, क्योंकि हेल्थ केयर पर जोर देना बहुत ज़रूरी था। कोविड के टाइम पर बहुत सारी चीज़ें निकलकर सामने आई थी, हमारी जो कमजोरियां हैं वो हम सबको पता लग गई थी कि हम हेल्थ केयर में कहीं ना कहीं पिछड़ रहे हैं। तो इस बार जो हेल्थ केयर, जो कोविड-19 जो हमारे देश में जो संकट रहा, उसके बाद पहला बजट आया, पहले बजट में मेडिकल फैसिलिटीज हेल्थ केयर के लिए आपको क्या नजर आया?
ये तो देखो एक फैक्ट रहा है कि हेल्थ को लेके हम लोग एज एन इंडियन हम लोग नज़रअंदाज करते हैं उसको या उसको फर्स्ट प्रायोरिटी पे नहीं रखते हैं। कोविड के बाद सिचुएशन बदली है, न्यूट्रिशन प्रोग्राम की बात हो गई इस बार, या प्रपोज बजट में ही देखो तो इन्होंने न्यूट्रिशन प्रोग्राम की बात कर दी, पोषण अभियान वर्ड, ये हिंदी के बड़े अच्छे अच्छे वर्ड्स आए हैं जो इस बारी सुनने को मिल गए। आउटले हमने अभी एमएसएमई के टाइम में भी बात करी थी, फिर से यहाँ बात कर ले, चौंसठ एक सौ अस्सी करोड़ के आउटले की बात सरकार कर रही है आने वाले छः सालों में। इंटीग्रेटेड पब्लिक हेल्थ लैब्स की बात भी हो गई इस बारी, हॉस्पिटल ब्लॉक बनाने की बात कर दी इन्होंने, एनसीडीसी को स्ट्रेंथन करने की बात कर दी, और अगर आप देखो तो इन्होंने वैक्सीन के लिए भी इन्होंने इस बारी स्पेशली फंड एलोकेट किया है, जो हमने पैंतीस हज़ार करोड़ की बात करी थी लास्ट टाइम भी, फिर से इसको चर्चा में ले आते हैं, और वो आगे भी कह रही है कि और फंड भी एलोकेट करने की बात कर रही है। तो अच्छा, एक और इंट्रोडक्शन की बात कर रहे हैं, introduction of National Commission for Allied Health Care Professional Bill, इस बिल को लाने की भी बात कर रहे हैं। तो आप देखो तो हेल्थ केयर आउटले पे इन्होंने, मतलब आप एस्टिमेट्स देखो तो बजटेड एस्टिमेट में जो फिगर था वो फिगर ही इन्होंने खासा बढ़ा दिया है आ, हमारे कह लो पब्लिक के लिए, पब्लिक के बेनिफिट के लिए। प्लीज़ कावेंद्र जी।
बिल्कुल, थैंक यू सर. तो ये था आज का हमारा Tax planning. हमने यहाँ पर पूरी कोशिश की कि आपको बहुत डीपली नॉलेज दे सके, आपको बहुत डीपली यहाँ पर समझा सके कि आपकी जेब को कैसे फ़ायदा होने वाला है, आपकी हेल्थ केयर के लिए क्या फ़ायदा दिया गया है, आप ट्रेन में सफ़र करते हैं तो वहाँ आपको किस तरीके से रियायतें दी गई हैं। हमने ए टू जेड पॉइंट यहाँ पर कवर करने की कोशिश की। अगर आपको लगता है कि इससे जुड़ा आपका कोई सवाल है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, और तब तक आप बने रहिए Newz World India के साथ। धन्यवाद।